तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें कहा जा रहा है कि <clears throat> एक सोलेनाइड है, ठीक है ना, लॉन्ग सोलेनाइड है। लॉन्ग मतलब आ, जो है जिसकी रेडियस जो है is very very less than length of the solenoid, ठीक है ना। तो डायमीटर इसका 0.1 मीटर है और इसमें पर यूनिट टर्न्स, इसको हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं, small N number of turns, total turns per unit length, ये वाली चीज़ है, ठीक है ना। At the centre of the solenoid a coil of hundred turn, देखना अब यहाँ से दूसरा टर्न है of radius zero point placed at its axis coincide with the axis of the solenoid, ठीक ना। सबसे पहले इतना करते हैं कि एक सोलेनाइड बनाते हैं, ये मैं एक यहाँ से सोलेनाइड बनाता हूँ और ये सोलेनाइड पर यूनिट टर्न जो है इसका लेंथ आप देख सकते हो, ये लॉन्ग सोलेनाइड है, ठीक है ना। ऐसा कुछ सोलेनाइड है, यहाँ से करंट आई जाएगी और इधर से अपना आ, जो है इधर से करंट आ जाएगी। This is the length of the solenoid. और लॉन्ग सोलेनाइड है तो जो इसकी एक्सिस है, यहाँ से अपनी एक्सिस ले लो, ये वाली जो लाइन है ये एक्सिस ऑफ सोलेनाइड है, तो इसकी जो रेडियस है, this radius this radius is very very less than length, that is the definition of long solenoid, ठीक है ना। आ गया समझ में। तो इसका मतलब ये हुआ, ठीक है ना, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अब क्या कहा जा रहा है कि इसके सेंटर पर अब हमने कॉयल रखा और जिसकी रेडियस है और कॉयल की एक्सिस और सोलेनाइड की एक्सिस बराबर है, लेकिन इसका रेडियस इससे कम है। तो यहाँ पर मैंने एक कॉयल रखा, ये कॉयल रखा, दिस इज द कॉयल. इस तरह से हमने एक सर्कुलर करंट कैरिंग कॉयल रखा जिसकी एक्सिस इसकी एक्सिस से कोइंसाइड है, दिस इज द कॉयल, ठीक है ना। ये कॉयल रख दिया इसके अंदर, इसमें capital turn number of turn से यहाँ से हंड्रेड है सोलेनाइड, और ये जो कॉयल में और नंबर ऑफ टर्न्स जो है सोलेनाइड में पर यूनिट लेंथ वो टू इंटू टेन की पावर फोर है। गलती नहीं करना, इसमें कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक ना। If the current in the solenoid reduced at a constant rate, अगर मैं करंट कांस्टेंट रेट जीरो से फोर एम्पियर इन 0.5 टाइम में, ठीक है ना, सोलेनाइड में ध्यान रखना, then resistance of the coil is, resistance of coil ना total charge flowing through the coil in this time, इस टाइम में कुल कितना चार्ज फ्लो हुआ होगा इस कॉयल से। देखो जैसे ही करंट सोलेनाइड में रिड्यूस करोगे वैसे ही जैसे ही जैसे ही करंट रिड्यूस करेगा वैसे ही जो मैग्नेटिक फील्ड है जो कि इसके एक्सिस के अलोंग ऐसे होती है, आई होप कि आपको पता होगा, तो सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड है इधर है और एरिया वेक्टर कॉयल का इधर है, तो थीटा इनके बीच का एंगल ज़ीरो है। तो मैग्नेटिक फील्ड इधर है और कॉयल का एरिया वेक्टर इधर है, तो इनके बीच का एंगल थीटा ज़ीरो है, ठीक ना। तो जैसे ही करंट कम करोगे, ये करंट डिक्रीज करोगे जीरो से four ampere, zero to zero to four ampere करोगे, वैसे ही मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो जाएगा और इससे फ्लक्स चेंज हो जाएगा। फ्लक्स चेंज हो जाएगा तो इंड्यूस ईएमएफ डेवलप हो जाएगा और इंड्यूस ईएमएफ डेवलप हो जाएगा, करंट आ जाएगा, करंट आ जाएगा तो इसमें चार्ज फ्लो करेगा। बात समझ में आ गया क्वेश्चन? बहुत सारे बच्चों को तो ये क्वेश्चन ही नहीं समझ में आएगा, तो इसीलिए मैं बहुत डिटेल में अच्छे से समझाता हूँ। और आप लोगों का जो कमेंट है, आ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट करते हैं, सर आपका जो कंटेंट है better than anyone on YouTube, ठीक है ना, क्योंकि ये कंटेंट कहीं से कॉपी नहीं किया गया यार, मैंने मेहनत से बनाया, हार्ड वर्क से। तो <clears throat> बने रहो। चलो चार्ज फ्लो, कभी भी देखो चार्ज फ्लो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में चार्ज फ्लो कैसे निकालोगे उसका मैं आपका एक शॉर्टकट मेथड बताता हूँ, ठीक है ना। तो न्यूट, न्यूटन बोल रहा हूँ, फैराडे लॉ से नंबर ऑफ टर्न्स किसी भी कॉयल का, number of turns d phi over d t, E M F develop पे पढ़े हो, d phi over d t, तो इंट्रोड्यूस तो करंट जो होता है वो वोल्टेज अपन, वोल्टेज अपन रेजिस्टेंस होता है यहाँ से। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे दोनों साइड आर से डिवाइड करोगे तो ई अपन आर यहाँ से, तो यहाँ से बनेगा माइनस एन अपान आर यहाँ से तुम देखोगे, और डी फाई ओवर यहाँ से डी टी, ठीक ना, दोनों साइड आर से हमने डिवाइड कर दिया। तो यहाँ से तुम देखोगे निगेटिव साइन को इग्नोर कर दो तो ई अपान आर कुछ नहीं है, दैट इज करंट है। करंट इज इक्वल टू मतलब delta Q upon delta time is equal to N upon R और change in flux delta phi upon delta T, ठीक है। तो उस टाइम में डेल्टा टी डेल्टा टी खत्म हो गया, तो किसी भी कॉयल से जो चार्ज फ्लो होता है वो number of turns in the coil, radius of the coil और चेंज इन फ्लक्स। तो ये जो फार्मूला है ये हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में, ईएमआई में। तो इसको आप एक लाइन में याद भी कर सकते हो, नहीं याद है तो देखो एक लाइन में इसको ऐसे सॉल्व करके निकाल सकते हो। तो अब यहाँ से डेल्टा क्यू हमें निकालना, नंबर ऑफ टर्न्स, फ्लक्स किससे फ्लक्स चेंज, कॉयल से फ्लक्स चेंज, इससे, तो इस कॉयल से कितना फ्लक्स चेंज होगा, तो चलो उसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो number of turns in the coil, radius of the coil और कॉयल से जो फ्लक्स चेंज होगा तो flux is equal to B A cos theta, cos zero हो जाएगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड सोलेनाइड का है और यहाँ से जीरो आ जाएगा, तो एन अपान आर और यहाँ से magnetic field at the axis of solenoid mu naught N I current in the solenoid. और एरिया किसका, ये एरिया किसका है यार, कॉइल का एरिया भाई। ये, ये जो एरिया है, आ, ये जो एरिया है मैग्नेटिक फील्ड बी और <clears throat> हम्म, मैग्नेटिक फील्ड बी और this is the area of the, uh, coil. Flux किससे चेंज हो रहा है, एरिया ऑफ द कॉइल। तो एरिया ऑफ द कॉइल जो है, रेडियस ऑफ द कॉइल जो है, आ, यहाँ रखोगे तो हम मैं कॉइल का तो pi small R square, this is the capital R. Be careful, यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को डाउट आएगा कि ये जो इंट्रोड्यूस ई एम एफ था, इंट्रोड्यूस ई एम एफ था, ये आप किसके लिए लगाए थे सर? तो ये जो इंट्रोड्यूस ई एम एफ था मैं उस टोटली, आ, कॉइल के लिए number of turns in coil, और ये जो है रेजिस्टेंस ऑफ द कॉइल, इस कॉइल का रेजिस्टेंस है आर, ठीक ना, इसके लिए मैं कॉइल के लिए ही लगाया था। तो अब यहाँ पे सारी वैल्यू यहाँ पे रख दो, तो अगर मैं यहाँ पे पूरी वैल्यू रखता हूँ तो डेल्टा क्यू की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी। टोटल नंबर ऑफ टर्न्स देखो, total number of turns capital N, capital N जो है, अ, सोलेनाइड में नंबर ऑफ टर्न्स हंड्रेड है, ठीक है ना, हंड्रेड है। Resistance is equal to, resistance यहाँ से दिया हुआ है ten pi square, mu naught की वैल्यू फोर पाई इंटू टेन की power minus seven. Number of turns in solenoid, number of turns in solenoid देखो प्यारे बच्चों दिया हुआ है कितना है, टू इंटू टेन की पावर फोर, तो टू इंटू टेन की power four number of turns in solenoid है। और करंट इन सोलेनाइड, तो सोलेनाइड में कुल कितनी करंट फ्लो हो रही है, तो चेंज इन करंट जो है वो जीरो से फोर हुई है, तो जीरो से फोर हुई तो ये, अ, जीरो माइनस फोर जीरो, और यहाँ से, अ, पाई और आर स्क्वायर मतलब जीरो पॉइंट वन का square radius of the coil, coil के लिए लगाया था। अब पूरा इसको सॉल्व करो तो देखो यहाँ से चार जीरो, ये जो है चार जीरो और ये चार जीरो, ये चार जीरो कट के वन हो गए, और यहाँ से पाई स्क्वायर ने पाई स्क्वायर को यहाँ से काट दिया, तो कुल कितना बचा यहाँ से सॉल्व कर लो। तो यहाँ से एक जीरो ने एक जीरो से यहाँ से काट दिया, तो यहाँ से ये फोर और ये फोर, तो एट, आ, सोलह और थर्टी टू, यहाँ से थर्टी टू बचा, और यहाँ एक जीरो ये टेन की पावर माइनस सिक्स बचा, ठीक है ना। तो टेन की पावर माइनस थ्री इतना कुलाम जो है चार्ज फ्लो होगा, लेकिन जो हमारा सोल्यूशन है वो मा-, तो माइक्रो में दिया है, तो थर्टी टू माइक्रो कूलाम चार्ज फ्लो होगा। तो अगर तुम देखोगे यहाँ से प्यारे बच्चों तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आई होप कि मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, एक्सप्लेन किया है। अपना बहुत ख्याल रखो, बाय बाय।